जैसे जैसे देश में करोना वाइरस के मामले बढ़ते जा रहे हैं वैसे वैसे ही सरकार और प्रसाशन की चिंताएं भी बढ़ती जा रहे हैं मरीजों की बरती संख्या को रोकने की अलग-अलग उपाय किये जा रहे हैं लेकिन ऐसा करपाना मुश्किल नजर आ रहा है इसी को देखते हुए यूपी सरकार ने भी एक फैसला लिया है जिसमें मीडिया रिपोर्ट्स के मताबिक अगर जरूरत पड़ी तो फाइब स्टार होटलों को क्वारंटीन सेंटर के तौर पर इस्तमाल किया जा सकता है लखनो प्रसाशन ने शेहर के चार होटलों का अधिकरहन किया है जिनका जरूरत पढ़ने पर इस्तमाल किया जा सकता है इसके लिए होटल हयात रिजिंसी और फेडरल होटल डॉक्टर राम मनोहर लोहिया के मेडिकल स्टाफ के लिए तयार रखा गया है वहीं संजय गांधी अस्पताल के मेडिकल स्टाफ के लिए लेमिन्ट्री होटेल को तयार रखा गया है गौरतलब है कि सरकार की तरफ से किये जाने वाला फैसला जहां राहत दे रहा है और वहीं सरकार लोगों को बचाने के लिए बहुत से प्रयास भी कर रही है तो वहीं ये फैसला डराने वाला है कि क्या स्तिती इतनी बुरी हो सकती है कि होटल्स को क्वारंटीन सेंटर में तब्दील करना पड़े न्यूस टेस्क